Hello everyone, welcome to Knowledge Web Series. In today's edition, we are going to understand about the blood groups. वैसे तो हम सभी Blood Group के बारे में जानते हैं, चार तरह के Blood Group होते हैं, A, B, AB और O। लेकिन आज के इस video में हम देखेंगे कि उन पर कौन-कौन से फैक्टर प्रेजेंट होते हैं, Blood Group कैसे डिसाइड होते हैं और कौन किसे दे सकता है और किससे ले सकता है। ABO Blood Group system की डिस्कवरी कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी 1901 में मंकीज के अंदर, और उन्होंने बाद में 1940 में रीसस फैक्टर नाम के फैक्टर की भी डिस्कवरी की जो कि मंकी के अंदर हुआ था। यही ABO Blood Group system है और इसमें हम आगे different type of Blood Groups के बारे में जानेंगे। Blood Group को डिसाइड करने में दो चीज़ों का बहुत इंपॉर्टेंस होता है, जिसमें से एक है एंटीजन और एक होता है एंटीबॉडी। एंटीजन को हम वैसे जानते भी हैं कि जो एंटीजन है ये आरबीसी की सरफेस पर प्रेजेंट कुछ कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो वहां पर प्रोटीन या लिपिड के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, और ये एंटीजन एक सेल को उसकी स्पेसिफिसिटी प्रोवाइड करते हैं। तो ABO Blood Group system के अकॉर्डिंग कौन से Blood Group की सेल्स पर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट होता है ये हम इस चार्ट के थ्रू देखेंगे। यहाँ पर चार Blood Group हैं, A B, A, B और O। इसमें से जो A वाला है उसके ऊपर A एंटीजन और B एंटीबॉडी प्रेजेंट है, जो B Blood Group वाला है उसके ऊपर B एंटीजन और A एंटीबॉडी प्रेजेंट है, जो AB Blood Group वाला है उसके ऊपर AB एंटीजन प्रेजेंट है और कोई एंटीबॉडी नहीं है, जबकि O Blood Group के ऊपर कोई एंटीजन नहीं है मगर एंटीबॉडी दोनों है। अब इनसे क्या फायदा होगा या हम इनसे Blood Group कैसे डिसाइड कर सकते हैं, तो एंटीजन और एंटीबॉडी सेम नहीं होना चाहिए, और इसी वजह से जो AB है वो सबसे blood ले सकता है क्योंकि उसके पास कोई एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं है, और O सबको blood दे सकता है क्योंकि उसके पास कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं कि Blood Group के ऊपर कुछ और फैक्टर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम आरएच फैक्टर कहते हैं। सो नेक्स्ट हम देखते हैं आरएच फैक्टर के बारे में। आरएच फैक्टर की डिस्कवरी भी कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी और उन्होंने बताया कि आरएच नाम के 61 एंटीजन प्रेजेंट होते हैं आरबीसी के ऊपर, जिनकी वजह से दो टाइप के Blood Group और होते हैं, आरएच पॉजिटिव और आरएच नेगेटिव। जो आरएच पॉजिटिव होता है उसके ऊपर आरएच एंटीजन प्रेजेंट होता है और जो आरएच नेगेटिव होता है उसके ऊपर आरएच एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है, जिनकी डिस्कवरी पहली बार रीसस नाम के मंकी में की गई थी और इसीलिए इसका नाम रखा गया है आरएच फैक्टर। यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आरएच पॉजिटिव आरएच नेगेटिव को blood नहीं दे सकता, मगर आरएच नेगेटिव आरएच पॉजिटिव को blood दे सकता है। सो, आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव को ध्यान में रखते हुए अब हम देखते हैं कि जो Blood Group सिस्टम है उसमें कौन किसे डोनेट कर सकता है और कौन किससे रिसीव कर सकता है। तो आर एच फैक्टर के साथ हम देखते हैं कि कौन सा Blood Group किसको दे सकता है और किससे ले सकता है। यहाँ पर हमारे पास एक चार्ट है और इस चार्ट के थ्रू हम देख सकते हैं कि यहाँ पर donor Blood Group है और यहाँ पर रेसिपिएंट्स Blood Group है। इसमें जो O नेगेटिव है वो सबको blood दे सकता है, इसीलिए हम इसे यूनिवर्सल donor कहते हैं। और AB पॉजिटिव सबसे blood ले सकता है, इसीलिए हम इसे यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि जो पॉजिटिव है वो नेगेटिव से blood ले तो सकते हैं मगर नेगेटिव को blood दे नहीं सकते। जैसे कि जो O पॉजिटिव है वो AB पॉजिटिव को देगा, A पॉजिटिव को देगा, B पॉजिटिव को देगा, O पॉजिटिव को देगा, मगर किसी भी नेगेटिव को blood नहीं देगा। तो ये हमने देखा कि कौन किसको blood दे सकता है। आइए अब हम देखते हैं कि आज के इस video में हमने क्या-क्या जाना। हमने जाना कि ABO Blood Group सिस्टम क्या होता है, उसके बाद हमने एंटीजन और एंटीबॉडी को समझा, उसके बाद हमने देखा कि कौन सी blood सेल्स पर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट होता है और कौन सी एंटीबॉडी उसके blood में प्रेजेंट होती है। फिर हमने चार्ट के थ्रू समझा कि कौन किसको blood दे सकता है और कौन किसको blood नहीं दे सकता। सो आइए आज हम कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट देखते हैं Blood Group के बारे में। इसमें से सबसे पहला है golden Blood Group. Golden Blood Group एक ऐसा Blood Group है जिसमें कोई आर एच एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता, यानी कि ये गोल्डन Blood Group वाला आर एच पॉजिटिव को भी blood दे सकता है, आर एच नेगेटिव को भी blood दे सकता है। आज के इस video में हमने Blood Group के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जाने। इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और नॉलेजेस के बारे में जानने के लिए बने रहिए नॉलेज वेब सीरीज के साथ।